अस्सलाम वालेकुम। आज हम बना रहे हैं सिंपल सा हरी मिर्च वाला Keema, जो कि रोटी और पराठे के साथ बहुत ही टेस्टी लगता है और बहुत जल्दी फटाफट से बन के तैयार हो जाता है। तो इसके लिए सबसे पहले चूल्हे पर हमने पतीली रख दिया और उसमें डाल दिया है मस्टर्ड ऑयल। मस्टर्ड ऑयल हमने टू टेबल स्पून यूज़ किया है, क्योंकि Keema भी हमारा एक पाव है, ज़्यादा नहीं है, इसलिए ऑयल भी उसी हिसाब से डाला है। ऑयल का जैसे ही कलर चेंज हो गया है तो हमने उसमें डाल दिया है तेज़पत्ता, दालचीनी और थोड़ा सा ज़ीरा। और एक बड़ी साइज़ के प्याज को हमने स्लाइस में कट कर दिया था, उसको भी ऐड कर दिया हमने। अब प्याज को हम थोड़ा ब्राउनिश होने तक तलेंगे। जैसे प्याज का कलर थोड़ा गोल्डन हो जाएगा तब उसमें हम हरी मिर्च ऐड कर देंगे। हरी मिर्च हमने ऐड कर दी है और थोड़ा सा जिंजर गार्लिक का पेस्ट ऐड किया है। तो Keema हमने ऐड कर दिया, प्याज होते ही हमने Keema ऐड कर दिया है। Keema को अच्छी तरह से हम मिक्स करेंगे, चलाएंगे, ऊपर नीचे करेंगे। ये Keema बहुत जल्दी फटाफट से बन भी जाता है और बहुत ज़्यादा ही टेस्टी लगता है खाने में। इसमें कोई ज़्यादा एक्स्ट्रा मसाले वगैरह भी नहीं पड़ते हैं, लेकिन टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है इसका, बजाय मसाले वाले Keema के। इसमें नमक हमने हस्ब ज़रूरत ऐड किया है और इसको हम चला के अच्छे से इस पर कवर लगा देंगे। कवर लगा के पाँच से सात मिनट के बाद हम खोल के इसको देखेंगे। तो देखिए पाँच छः मिनट हो चुका है तो हमने खोल के इसको चला देना है अच्छे से, थोड़ा अच्छे से पकड़ से पकड़ के इसकी भुनाई करेंगे। और कलर देखिए कितना अच्छा सा हमारा कलर हो गया है कीमे का। और ये बिल्कुल तेल में भुन के बिल्कुल अच्छा सा Keema हमारा गल भी गया है और गोल्डन कलर भी हो गया है। खुशबू बहुत ज़बरदस्त सी आ रही है, बहुत अच्छा अच्छी खुशबू आ रही है और दिखने में भी बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त दिख रहा है। हरा धनिया डाल दिया हमने। अब इसको मैं गैस को मैंने बंद कर दिया। अब इसको डिश आउट करके देखते हैं। देखिए कितना ज़बरदस्त हमारा Keema तैयार हुआ है। इसको रोटी या पराठे या पूरी के साथ आप इस्तेमाल कर सकते हैं। किसी भी चीज़ के साथ खाएं, पाव के साथ भी खाएंगे तो बहुत ही ज़बरदस्त सा लगेगा। बहुत मज़ेदार था, फटाफट जल्दी से तैयार हो जाता है। इसमें टाइम बिल्कुल भी नहीं लगता है, ज़्यादा से ज़्यादा दस मिनट से बारह मिनट में Keema हमारा बन के तैयार हो गया है। तो इसी तरह आप हमारे वीडियोस देखते रहें और चैनल को subscribe करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लें। फिर मिलेंगे एक नई recipe के साथ। अल्लाह हाफिज़।